गिरने दो खुद को, कोशिश करते रहो, कुछ तो नया सीखेंगे, ज़िंदगी में हमेशा आगे बढ़ते रहो। दर्शकों, डीडी बिहार के morning live show Bihar Bihan में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की सुबह आपके साथ आपकी होस्ट मैं हूं मुस्कान। दर्शकों, नए दिन की शुरुआत हो चुकी है और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हर रोज़ आपके समक्ष उपस्थित होते हैं एक विशेष मेहमान के साथ और उनसे कुछ खास बातचीत करते हैं। और साथ ही दर्शकों, जब भी जीवन की अगर हम बात करें तो जीवन में हमें कई बार असफलताएं दिखती हैं, लेकिन हमें कभी असफलताओं से हार नहीं मानना चाहिए, बल्कि इससे सीख के हमेशा कोशिश करते रहना चाहिए और आगे बढ़ते रहना चाहिए। वो कहते हैं ना कि जो गिर के उठता है और ज़िंदगी में आगे बढ़ता है वही असल में मुकद्दर का सिकंदर भी कहलाता है। इसी के साथ दर्शकों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज दिन है रविवार और रविवार का दिन हम सभी को बेहद ही पसंद होता है, क्योंकि इस दिन हम सभी अपने घर वालों के लिए और अपने खुद के लिए समय निकाल पाते हैं। और वो कहते हैं ना कि दिन की जब शुरुआत हम करते हैं एक अच्छी सोच के साथ, एक अच्छे विचार के साथ, तो दिन का हमें दिन भर के लिए एक मोटिवेशन मिलता है, एक पॉजिटिव अंदर से एक अच्छा फील आता है कि हमें कुछ बेहतर करना है और अंदर से एक मोटिवेशन भी मिलता है कुछ अच्छा करने के लिए। तो इसी के साथ दर्शकों, आज के दिन की और आज के कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं अनमोल वचन के साथ।
प्रसन्नता ही एकमात्र ऐसा इत्र है जिसे आप दूसरों पर छिड़कते हैं तो कुछ बूंदें आप पर भी पड़ती हैं। महात्मा गांधी।
स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं professor doctor M K Sahni, ये होम्योपैथिक चिकित्सक है। सर, बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम में।
नमस्कार।
सर, अगर हम बात करें होम्योपैथिक चिकित्सा की, बहुत सारी चिकित्सा हैं, अगर हम बात करें आयुर्वेदिक की या फिर बहुत सारी चिकित्सा हैं, अगर हम बात करें होम्योपैथिक चिकित्सा की तो ये कितना अलग है बाकी चिकित्सा से और कितना कारगर है, आपसे जानना चाहेंगे।
धन्यवाद, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है। और आज हम लोग देख रहे हैं कि चिकित्सा के, कि कुछ ही नाम हम लोग जानते हैं, लेकिन अगर पूरे विश्व में देखा जाए तो सैकड़ों हज़ारों चिकित्सा पद्धतियाँ उपलब्ध हैं और सभी के अपनी अपनी खासियत है। और इसके साथ ही होम्योपैथी एक अलग ही विशिष्ट चिकित्सा प्रणाली है जो कि जो हम लोग सामान्य जो अक्सर यूज हुआ करता है, जो एलोपैथी है, आयुर्वेदा है, यूनानी है, उससे बिल्कुल ही अलग है, क्योंकि यहाँ पर जो दवा का जो देने का तरीका है वह बिल्कुल अलग है। जहाँ एलोपैथी में एक क्वांटिटी के माध्यम से, माने उसमें उसका जो वेट होता है उसके हिसाब से दे, देते हैं, लेकिन होम्योपैथी में उसका क्वालिटेटिव बेस होता है, यानी कि इसमें सूक्ष्म मात्रा में दवा दी जाती है और यहाँ पर मात्रा इतनी सूक्ष्म होते हैं कि दवा के अंदर में कोई भी मॉलिक्यूल्स नहीं होता और कारगर होता है। इसलिए इसका मुख्य कारण यह है कि हम लोग मनुष्य को एक संपूर्ण, एक संपूर्णता के आधार पर चिकित्सा किया करते हैं, जो कि अन्य चिकित्सा पद्धतियों में से थोड़ा सा अलग है। हम लोग रोगी को रोग के नाम से नहीं, रोगी के उसके व्यवहार, उसके वातावरण, उसके शरीर, उसके बनावट, उसके जो पर्सनैलिटी है उसके आधार पर चिकित्सा करते हैं। तो इस मायने में यह बिल्कुल ही अलग है। और एक बात और है, होम्योपैथी के साथ में हम लोग हमेशा एक ही दवा का इस्तेमाल करते हैं और मिनिमम डोज, जिसको कहते हैं कि तीन बेसिक फार्मूला हैं हम लोग के।
हम्म।
एक मोनो, मोनो मतलब कि एक ही दवा को देना, सीमी मतलब सिमिलर, उससे मिलता जुलता, और मिनी, मिनी मतलब कि न्यूनतम।
हम्म। हम्म।
तो समः समम शमयति, यह होम्योपैथी का मूल मंत्र है, जो कि हम लोग के भारतीय चिकित्सा पद्धति में भी उपलब्ध है। लेकिन ये जो होम्योपैथी है, जर्मनी, इसका खोज जो है सो जर्मनी के चिकित्सक डॉक्टर हैनीमैन के द्वारा किया गया था। लेकिन आज हमारे भारतवर्ष में यह पूरे रूप से, व्यापक रूप से सभी प्रदेशों में उपलब्ध है।
जी, वहीं सर अगर हम बात ही तो होम्योपैथी की कर रहे हैं, अगर हम बात करें एलोपैथी की तो कहीं ना कहीं हम देखते हैं मेडिसिन्स के साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, हम जो भी मेडिसिन्स खाते हैं। तो वहीं अगर हम बात करें होम्योपैथी की तो उसके साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं, तो इस बारे में आप क्या बताना चाहेंगे?
हाँ, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है साइड इफ़ेक्ट्स को लेकर के। देखिए, दवा का अगर मूल परिभाषा आप देखेंगे तो दवा का मतलब होता है, इसको हम लोग ऐसे भी कहते हैं कि दवा जो है सो एक पर्यायवाची शब्द है विष का।
हम्म।
और आप हम लोग के यहाँ एक श्लोक कहा जाता है, विष विषस्य विष औषधम, विष ही विष की दवा होती है, चाहे वह एलोपैथी हो चाहे होम्योपैथी हो, कोई भी पद्धति हो, वहाँ पर दवा का जो है सो ये इस्तेमाल करने का तरीका है और वह उस विष का ही इस्तेमाल करते हैं।
हाँ।
आप जितने भी केमिकल सब्सटेंस ले लेते हैं, मेडिसिनल सब्सटेंस ले लेते हैं, चाहे उसके आप मेडिसिनल सब्सटेंस कहते हैं या पॉइजनस सब्सटेंस कहते हैं, दोनों में एक ही है, केवल उसका व्यवहार में अंतर है, उसका अंश में अंतर है।
हम्म।
सूक्ष्म इतना मात्रा कम कर किया जाता है कि उसका जो नेगेटिव साइड है वो हो करके नहीं हो करके उसका पॉजिटिव प्रॉपर्टीज ही हम लोगों को दिखलाई पड़े। अब हम लोगों का जो साइड इफ़ेक्ट है, आ, आप कहेंगे कि आ, ये साइड इफ़ेक्ट किस प्रकार का होगा, तो विष है तो विष का साइड इफ़ेक्ट तो होना ही चाहिए अगर उसमें रह गया तो। तो जब क्वांटिटी की बात आती है तो एलोपैथी में चिकित्सा में क्वांटिटी की यूज किया जाता है। जैसे आप देखते होंगे 50 मिलीग्राम, 100 मिलीग्राम, 200 मिलीग्राम, तो उसमें मात्रा में वहाँ पर साइड इफ़ेक्ट का मात्रा ज़्यादा होता है। लेकिन होम्योपैथी में दवा इतनी सूक्ष्म होते हैं, इतने सूक्ष्म होते हैं, जिसको कि हम लोग एनर्जी मेडिसिन कहते हैं, तो यहाँ पर मात्रा नगण्य या नहीं होने के कारण होम्योपैथी दवा में साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। इसलिए माना जाता है कि होम्योपैथी दवा बहुत ही सेफ़ है, बहुत ही सुरक्षित है और सरल है और इसका गलत होने के बाद भी इसका प्रभाव जो है तो साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा जाता है। ये बड़ा हम लोग के खासियत है होम्योपैथिक दवा की।
जी, और साथ ही अगर हम होम्योपैथिक की बात करें तो इसमें अगर नए अनुसंधान की बात करें तो क्या कुछ है इस बारे में भी आप बताएँगे कुछ?
जी होम्योपैथी यूँ तो प्राचीन चिकित्सा पद्धति के रूप में उपलब्ध है, जो कि ग्रीक मेडिसिन्स के जो जन्मदाता थे हिपोक्रेट्स चार सौ बीस बीसी के समय में, तो उस समय में इसका मूल मंत्र का स्थापना किया गया था, जिसे लेकर के डॉक्टर हैनीमैन ने इसको विस्तार किया।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ से चल कर के हैनीमैन के रास्ते आज ये पूरे विश्व में फैल गया है। लेकिन जब हम अपने भारतीय संस्कृति, भारतीय परिवेश में देखते हैं तो यहाँ पर होम्योपैथी का पहले से ही है, क्योंकि हमारे आयुर्वेदिक ग्रंथों में जो कहते हैं जो मूल चिकित्सा, भारतीय चिकित्सा पद्धति के वहाँ भी यह है, क्योंकि जो मंत्र जो मैंने कहा सिमिलिया सिमिलिबस क्यूरेंचर, ये जर्मन लैंग्वेज में है और इसी का हमारे ग्रंथों में मिलता है समः समम समयति, यानी कि पैरेलल है।
हम्म।
तो कह कह सकते हैं कि वहाँ से चल कर के आज आप देखेंगे तो इसके अंदर में काफ़ी टेक्नोलॉजिकली जो इस्तेमाल हो रहा है, इसके व्यवहार में, इसके प्रैक्टिकल यूज में सरल बनाने के लिए काफ़ी हम लोग दवा का चुनाव करने के लिए हमारे यहाँ एक विशिष्ट पद्धति का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि अन्य चिकित्सा पद्धति में नहीं किया जाता है, और वह है रिपर्टरी। रिपर्टरी डॉक्टर हैनीमैन का एक मूल धारणा था कि दवा को चुनाव करने के लिए हमारे पास में टेक्नोलॉजी होनी चाहिए। उस टेक्नोलॉजी के माध्यम से उन्होंने रिपर्टरी के जन्म दिया। आज आप देखेंगे कि कंप्यूटर के हर एक एडिशन में आपको मिल जाएगा ऐप, सारे इसके ऐप्स मिल रहे हैं, इसके सॉफ्टवेयर्स उपलब्ध हैं और वर्ल्ड क्लास सॉफ्टवेयर्स होम्योपैथिक दवा के चुनाव के लिए आजकल यूज किया जा रहा है। यह तो हुआ हमारे सिलेक्शंस के मेथड के लिए, लेकिन दवा कैसे काम करता है इतना सूक्ष्म रहते हुए भी, तो इसके लिए भारतीय, हमारे भारत सरकार में काफ़ी अच्छा एक संस्थान है जिसे कि Central Council for Research in Homeopathy, केंद्रीय होम्योपैथिक अनुसंधान परिषद की स्थापना की गई है, जहाँ की नए दवा के खोज के साथ में पुराने दवा का पुनः परीक्षण करने का भी व्यवस्था किया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
साथ में फंडामेंटल रिसर्च, क्लिनिकल रिसर्च के रूप में इसके है और काफ़ी भारत सरकार सजग है और इसके कई एक क्लिनिकल यूनिट्स पूरे भारतवर्ष में फैले हुए हैं। यहाँ पर हमारे बिहार में भी यह उपलब्ध है, यह ये चल रहा है रिसर्च, ये निरंतर है।
हम्म।
क्योंकि चिकित्सा को अगर हम लोग रिसर्च के माध्यम से, रिसर्च के माध्यम से ही चिकित्सा को हम लोग बढ़ा सकते हैं।
हम्म।
क्योंकि हम लोग क्या मानना है होम्योपैथी में कि हर एक नया रोगी हम जब देखते हैं वह एक हमारे लिए एक रोगी चिकित्सक के लिए एक नया अनुसंधान होता है, क्योंकि हर एक व्यक्ति एक दूसरे से भिन्न होता है, इसलिए हर एक व्यक्ति के लिए हमें एक दवा खोजनी पड़ती है।
हम्म। अच्छा।
खोजने का मतलब क्या हुआ? रिसर्च करना पड़ता है, अनुसंधान।
रिसर्च करना।
जैसे अगर हमारे पास में अगर एक ही रोग के चार रोगी आते हैं तो चारों के लिए एक ही दवा नहीं होगा, चारों के लिए अलग-अलग दवा होगा, है ना।
हम्म। हम्म।
आपको अगर ए दवा देते हैं तो उनको बी देंगे, उनको सी देंगे। वह इस बात पर निर्भर करता है कि हमने उनके पर्सनैलिटी बेस पर किस तरह का दवा को हमने खोजा है। यह एक विशिष्ट अनुसंधान। तो कहते हैं कि हमारे चिकित्सा पद्धति में हम रिसर्च ओरिएंटेड ट्रीटमेंट होता है। इसलिए होम्योपैथी का एक यह भी खासियत है कि हर एक रोगी के लिए जो डायग्नोसिस प्रोसेस है वह केवल बाहरी नहीं होता है, ये पूरा जीवन के आधारित होता है।
बिल्कुल सर। और कहीं न कहीं हम अगर होम्योपैथी की बात करें तो ऐसा भी कहते हैं कि ये किसी भी बीमारी को जड़ से ख़त्म करता है। और साथ ही साथ सर और भी चीज़ों पे हम बात करेंगे, हम देख रहे हैं कि मौसम में भी बदलाव आया है और कहीं न कहीं सर्दी बुखार हर मौसम के बदलाव के साथ ज़रूर आता है सभी को। हम देखते हैं कि मौसम के बदलाव के साथ जो सर्दी बुखार है वो हर मौसम के बदलाव के साथ सबको होता ही है और कहीं न कहीं हम देख रहे हैं ठंड ने भी दस्तक दे दी है और सर्दी बुखार बहुत आम है सभी को होना। मैं आपसे जानना चाहूँगी, जब भी हम देखते हैं अगर अलग-अलग लोगों की बात करें तो सबका जो अडेप्टेशन होता है किसी भी चीज़ को लेके, चाहे वो मौसम को लेके हो या फिर दवाइयों को लेके हो, वो थोड़ा अलग होता है। कई बार हम ऐसा भी देखते हैं कि किसी को बुखार होता है लेकिन उसी मौसम में दूसरे को बुखार नहीं होता है। तो अगर हम इसमें बात करें होम्योपैथिक की, कई बार हम ऐसा देखते हैं कि लोग बिना डॉक्टर को कंसल्ट किए कोई भी एलोपैथिक का दवाई जो अक्सर लेते आए हैं वही जाके ले लेते हैं और पी लेते हैं, या सिरप हो या फीवर की कोई दवाई हो। तो ये सब करना कितना सही या गलत है आपसे जानना चाहेंगे, और साथ ही साथ होम्योपैथिक कितना इसमें कारगर है, कितना सही है, इसके लिए आपसे जानना चाहेंगे।
आ, मौसम के विषय में आ, जो परिवर्तन है ये बाहर का परिवर्तन होता है और एडेप्टेशंस इन बहुत ही व्यक्तिगत होता है।
हम्म।
माने उसको आप उसमें कैसे अपने स्टेबिलिटी को बनाए रखते हैं यह आपके इंटरनल स्ट्रेंथ पर डिपेंड करता है। और हर एक रोगी का, हर एक व्यक्ति का अपना अपना स्ट्रेंथ होता है, इम्यूनिटी पावर भी अपना अपना होता है।
हम्म।
यह इस बात पर डिपेंड करता है कि उसका जीवन शैली कैसा रहा।
हम्म।
अगर आप अच्छे जीवन शैली में हैं, आपका काफ़ी नियमित जीवन है, तो ये उस पर आपको जल्दी मौसम का या किसी भी चीज़ का प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन जो कोई थोड़ा सा लापरवाही है ना, केयरलेसनेस जिसको हम लोग कहते हैं, लापरवाही अगर है तो उसमें छोटी छोटी बातों को ध्यान देना बड़ा आवश्यक होता है और हम लोग इस बात को भूल जाते हैं। बच्चों में देखिएगा, खास करके जब छोटे बच्चे होते हैं तो वो लोग ज़्यादा अफेक्टेड होते हैं चेंज ऑफ वेदर्स के। लेकिन जैसे जैसे हम लोग बड़े होते जाते हैं तो हम लोगों को थोड़ा थोड़ा जानकारी होता जाता है, हमको कैसे अपने अभी ठंडे ठंडे का मौसम आ रहा है तो कैसे अपने आप पर परहेज करना शुरू करें, कप, कैसे आप अपने कपड़े में बदलाव लाएं, अपने खाने पीने में कैसे बदलाव लाएं, ऐसा हम लोग समझते जाते हैं तो कम होता जाता है। तो एडेप्टेशंस अंडरस्टैंडिंग ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आपकी समझदारी कितनी है और समझदारी के साथ में एडेप्टेशंस बहुत अनुकूल होता है।
हम्म।
जहाँ तक होम्योपैथी की बात की जाती है, यहाँ पर हम लोग रोगी के इम्यूनिटी पावर को, उसके बेसिक स्ट्रक्चरल कॉन्स्टिट्यूशनल पावर को हम लोग बढ़ाने का कोशिश करते हैं।
हम्म।
हर एक व्यक्ति का कॉन्स्टिट्यूशंस अपने आप में अलग होता है, बनावट से लेकर के मानसिक मानसिक और शारीरिक, ये दोनों का सम्मिश्रण को ही हम लोग होम्योपैथी में कॉन्स्टिट्यूशनल संवैधानिक ट्रीटमेंट कहते हैं। और इसके आधार पर जो चुना गया दवा होता है वह आपके आपके इम्यूनिटी पावर को बूस्टअप करता है, आप ठीक उसमें ज़्यादा ठीक रहते हैं और ज़्यादा दिन तक सही रह सकते हैं।
हम्म।
क्योंकि अगर हम दवा का देने का तो तरीका होता है, अगर हम भीतर से दवा ऐसा है जो कि भीतर से जा कर के आपकी एनर्जी को, एनर्जी पावर को बूस्टअप करे तो वह आपका लॉन्ग स्टैंडिंग होगा। उसके जिस कहते हैं ना कि होम्योपैथिक दवा से जड़ से बीमारी ठीक हो जाता है, है ना।
हम्म।
तो ये जड़ का, जड़ का मतलब क्या होता है? जड़ का मतलब ऐसा है कि आप ठीक हो गए, फिर से आप पुरानी अवस्था में चले जाइए, ओल्ड लाइफ स्टाइल में चले जाइए, फिर गलत काम करने लगिए तो बीमार नहीं पड़ेंगे?
हम्म। बिल्कुल।
नहीं, आपकी मानसिकता अगर सुधर गई, आप अपने जीवन में बदलाव ले आए, तो निश्चित रूप से उसी को हम लोग जड़ से निकलना कहते हैं। तो जड़ से निकलने वाली बात कभी नहीं हो सकती है।
बिल्कुल।
जड़ से तभी होगा जबकि आपकी समझदारी बदल गई। और हाँ, ये बात सही है कि होम्योपैथी दवा जो है सो जो, जो ठीक हो जाते हैं वह जल्दी दोबारा नहीं होते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
उसमें बहुत ही रेयर देखा गया है कि उसमें रिलैप्स करता है। और बहुत सारे एलोपैथी दवाई में आप देखते होंगे, दूसरी दवाइयों में आप देखते होंगे कि सर्दी हो गया, खांसी हो गया, दवा ले रहे हैं, ठीक हो रहे हैं, ले रहे हैं, ठीक हो रहे हैं, यानी कि रिलैप्सिंग है, रिकरेंट नेचर बना, माने बारह बार उस पुनरावृत्ति होते रहता है। लेकिन होम्योपैथी दवा उस पुनरावर्तन को ख़त्म करता है, अल्टरनेटिंग स्टेज को ख़त्म करता है और काफ़ी एक बेसिक बैलेंस, संतुलन लाने का प्रयास करता है। इस मायने में हम समझते हैं कि होम्योपैथिक एक ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग, हम होम्योपैथी के में मनुष्य के विषय में जो समझ है वह होम्योपैथी में बहुत ही ज़्यादा है।
हम्म।
और इसको रहने के समझ करके अगर जो चिकित्सक उप प्रयोग करते हैं तो काफ़ी सफल होते हैं इसमें होम्योपैथी में।
बिल्कुल सर, और कहीं न कहीं जैसा कि आपने बताया कि हमें अपनी मानसिकता बदलने की ज़रूरत है, हमें अपना जीवन शैली बदलने की ज़रूरत है, तभी कहीं न कहीं कोई भी बीमारी जड़ से ख़त्म होती है। कई बार हम देखते हैं कि हम ठीक होते हैं लेकिन हम मन में सोचते हैं कि हम ठीक नहीं हैं, तो हमारा स्वास्थ्य भी बिगड़ जाता है। वो कहते हैं ना कि अगर हम पॉजिटिव सोचेंगे तो हमारा स्वास्थ्य भी कहीं न कहीं ठीक रहेगा और दवाइयों की तो बात की बात है। और साथ ही साथ जैसा कि आपने बताया कि होम्योपैथिक है जो जड़ से बीमारियों को ख़त्म करता है, तो ये जो सर आपने तमाम जो जानकारी दी है वो कहीं न कहीं हमारे दर्शकों के लिए बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सर ये जो तमाम जानकारी दी और आप हमारे इस कार्यक्रम में आए, अपना कीमती वक्त आपने दिया, इसके लिए सर तहे दिल से शुक्रिया सर। जी, दिन फिर मिलेंगे एक नए मेहमान के साथ और उनसे कुछ खास बातचीत करेंगे। तो इसके इसी के साथ हमें दीजिए इजाज़त, बहुत बहुत नमस्कार।